Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम Trade, कॉमर्स और Industry के बीच का डिफरेंस जानेंगे। बहुत ही सिंपल टर्म है ये, लेकिन जनरल इनका मतलब हमको नहीं पता रहता। जैसे कि हमारी एक मिनिस्ट्री भी है, Ministry of Commerce and Industry, तो दोनों के बीच का डिफरेंस जानना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है और इनडायरेक्टली आपको हेल्प कर सकता है प्रीलिम्स में, मेंस में और पर्सनालिटी टेस्ट में। चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो से। सबसे पहले ये समझिए कि पूरी इकोनॉमी, पूरी इकोनॉमी जो भी बिजनेसेस वगैरह है, जो भी पूरी एक इकोनॉमी एज अ होल की मैं बात करूँ तो उसमें दो सेगमेंट होते हैं, Industry और कॉमर्स। अभी Trade छोड़ो, अभी सिर्फ Industry और कॉमर्स की बात करो, ठीक है। Industry और कॉमर्स। Industry क्या है? आपने सुना होगा Industry, primary sector primary industry या secondary sector secondary industry, tertiary sector या टर्शरी Industry. ये सब क्या है? ये एक तरीके से जो प्रोडक्शन हो रहा है रॉ मटेरियल से लेकर फिनिश्ड गुड बनाने तक, उस प्रोसेस को जो आ, नाम दिया है वो है Industry. मतलब सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है? प्राइमरी, रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्ट किया, सेकेंडरी फिनिश्ड गुड में बनाया, अब चाहे उसकी मैन्युफैक्चरिंग करी हो, चाहे उसको असेंबल किया हो, चाहे फैक्ट्री में कुछ भी किया हो। टर्शरी क्या होता है? उस अभी प्राइमरी से जो टर्शरी सेकेंडरी तक जो प्रोडक्ट आया उसको असिस्ट करता है tertiary. Banking, transportation, warehousing, insurance, ठीक है। सर्विसेज सेक्टर बेसिकली इसके अंदर आती है। अभी इतना याद रखना है आपको, प्रोडक्ट बना ही है और सीधे सीधे बनके तैयार हो गया है, फाइनल प्रोडक्ट तैयार हो गया है, ठीक है। अभी प्रोडक्ट मार्केट में पहुंचा ही है, कंज्यूमर तक नहीं गया, अभी मार्केट सेलर तक ही गया है, प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया है। तो यहां तक का जो ये पूरा प्रोसेस है इसको हम कहते हैं Industry. समझ गई? समझ आ गया? अब कॉमर्स, यहां तक अपन ने पढ़ा कि प्रोड्यूसर तक प्रोडक्ट, सेलर तक प्रोडक्ट आ गया, प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया, मार्केट में पहुंच गया। अब मार्केट में बेसिकली दो ही चीज़ें होंगी सबसे मेन, प्रोडक्ट बिकेगा, ट्रांसफर होएगा ओनरशिप का बायर और सेलर के बीच में। अब चाहे वो एक्सपोर्ट हो चाहे इंपोर्ट हो, अगर देश के अंदर चाहे होलसेल में हो चाहे रिटेल में हो, तो Trade का जो ये प्रोसेस है अब सेलर से सीधा बायर तक, कंज्यूमर जो कंज्यूम करने वाली जो पर्सनैलिटी है, जो पर्सन है, उस अथॉरिटी उसके पास पहुंच गया, तो यहाँ पे ये Trade हो जाता है, यानी सीधे सीधे ट्रांसफर ऑफ ऑनरशिप हो गया इसके अंदर। ठीक, अब कई बार पहले तो ठीक था, इजी था, और पहले इतनी जो है सर्विसेज उपलब्ध नहीं थी। आजकल ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग, एडवर्टाइजिंग, ये सब उस Trade को असिस्ट करने के लिए आ गए हैं। सेलर से बायर तक जब प्रोडक्ट गया, हो सकता है आपने एडवर्टाइजमेंट देखी हो, ऑर्डर किया हो, तो हो सकता है सेलर ना देने आया हो, ना आप सेलर के पास गए होंगे, बीच में कोई और डिलीवरी वाली कंपनी हो, ऑनलाइन मंगाते हैं आप, जैसे trans transportation, ware housing, advertising, ये सब किसके अंदर आ गया? ये इन्हें कहते हैं auxiliaries in trade. Auxiliaries in trade का मतलब क्या होता है यार? देखो, ऑक्सिलरीज इन Trade का मतलब ये होता है जो Trade को सपोर्ट करने वाली एक्टिविटीज़ हैं, पर हो Trade ही रहा है। कॉमर्स के अंदर आके हमने Trade किया, बायर से सेलर, सेलर से बायर की तरफ गया, ठीक है, सामान, और इसको असिस्ट करने वाली जो एक्टिविटी थी, सेलर को बायर तक पहुंचाने वाली या सेल जो प्रोडक्ट है उसको अल्टीमेट कंज्यूमर तक पहुंचाने वाली जो एक्टिविटीज है, उन्हें कहते हैं ऑक्सिलरीज इन Trade. समझ आ गया? तो ये चीजें आती कॉमर्स के अंदर, यानी जब तक प्रोडक्ट बन के तैयार हुआ वो Industry का काम था, अब प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुंचाने का काम कॉमर्स का है। Trade जो है वो कॉमर्स के अंदर आ गया, ठीक है। Trade जो है वो कॉमर्स के अंदर आता है, यानी कि कॉमर्स Trade से वाइडर टर्म है। Trade में केवल ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप आती है, आपने किसी को बेच दिया, अब वो बेचने में क्या सर्विस लगी, क्या असिस्टेंस लगा, उन्हें कहते हैं ऑक्सिलरीज इन Trade. और दोनों को अगर मैं मिला दूं, इन दोनों को मैं अगर एक साथ जोड़ के बोलूं तो ये हो जाता है आपका कॉमर्स। समझ आ गया? अब Industry कॉमर्स आपके दिमाग में क्लियर हो गया, थोड़ा सा और डीप में जाते हैं। Trade बात करता है ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप की, बायर से लेकर सेलर तक। अब अगर आपको सेलर बनना है ना तो आपकी कॉस्ट ज़्यादा लगेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको गोडाउन चाहिए, आपको स्टोरेज चाहिए। सेलर में Trade करने में आपको कॉस्ट लगेगी, ऑफ कोर्स कॉस्ट लगेगी अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हो तो। लेकिन कॉमर्स में अगर आप जाना चाहते हो, मतलब इसके बाहर भी आप काम करना चाहते हो, तो आपकी कॉस्ट कम लग सकती है। जैसे आपने, आ, आपने जो है एडवर्टाइजिंग का बिजनेस शुरू कर दिया सोशल मीडिया पे, कितनी कॉस्ट लगेगी? ट्रेडर से तो कम ही लगेगी। तो असिस्टिंग एक्टिविटीज़ की कॉस्ट कम लगती है, ठीक। ये चीज़ें समझ आ गई।
मैं फिर से रिपीट कर देता हूं एक बार। Industry आपका जो Industry में जो बात है बेसिकली वो बात है प्रोडक्शन से रिलेटेड, प्रोडक्शन से रिलेटेड। और कॉमर्स में जो बात है वो आपकी डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड। प्रोडक्शन की बात आए तो Industry, डिस्ट्रीब्यूशन की बात आए तो कॉमर्स, ठीक है। अब एक चीज और आपने सुना होगा सेक्टर, जैसे हेल्थ, जैसे फाइनेंशियल सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर। तो ये सेक्टर क्या होते हैं? देखो सेक्टर कुछ नहीं होते हैं, इकोनॉमी को अलग-अलग सेक्टर में डिवाइड कर दिया, financial sector, banking sector, health care sector. तो ये जो सेक्टर्स हैं कुछ नहीं है, केवल एक पर्टिकुलर बिजनेस एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर, एडवर्टाइजिंग Industry, ठीक है। तो ये बेसिकली सेक्टर होता है, सेक्टर के अंदर Industry होती है। जैसे मैं बोलूँ टेलीकॉम सेक्टर है, टेलीकॉम सेक्टर के अंदर स्मार्टफोन Industry हो गई, चिप Industry हो गई, बैटरी Industry हो गई, और कोई फ़ोन से कैमरा Industry हो गई, ठीक। तो सेक्टर ऐसे कोई पार्टिकुलर चीज़ को रिप्रेजेंट नहीं करता है। जैसे स्कूल है, स्कूल के अंदर आपकी स्कूल एक इकोनॉमी हो गई, ठीक है। अब स्कूल के अंदर इकोनॉमी हो गई और जो क्लासेस हैं वो इसके सेक्टर्स हो गए। क्लासेस क्या हो गए? सेक्टर्स। अब कोई आर्ट्स की क्लास है, कोई साइंस की क्लास है, कोई कॉमर्स की क्लास है, तो ये सेक्टर्स हो गए, क्लासेस हैं और सेक्टर्स हो गए। सेक्टर्स में आता है Industry. जैसे साइंस में आपका किसी ने बायो की ले, ले रखी है क्लास, किसी ने मैथ की ले रखी है, ठीक। इकोनॉमी में किसी ने क्या ऑप्शन ले रखा है, किसी ने क्या नहीं ले रखा है। आर्ट्स पोटेश आर्ट्स ने किसी ने क्या ले रखा है, किसी ने क्या ले रखा है। तो ये इंडस्ट्रीज हो गई, ठीक। और इस Industry के अंदर आते हैं फर्म, छोटे छोटे जो उस Industry के अंदर काम कर रहे हैं। जैसे मैंने बोला अभी टेलीकॉम सेक्टर, टेलीकॉम सेक्टर में एक Industry हो गई चिप Industry, और चिप Industry के अंदर हो गए फर्म, जो अलग अलग फर्म कमा रही है, अलग अलग फर्म जो चिप इन चिप्स बना रही हैं, उन फर्म्स को मिला के बनी Industry, और Industry से बनी आपकी सेक्टर, और सेक्टर से बन गई आपकी अलग इकोनॉमी, ठीक। थोड़ी सी और अच्छे से इसको देख लेते हैं। ये मैंने अभी अभी क्रिएट किया था सिंप्लीफाई करने के लिए। ये आपकी इकोनॉमी है, ठीक है, ये आपकी पूरी इकोनॉमी है। इसके अंदर आपने प्रोडक्शन किया चीज़ का, प्रोड्यूसर आपने जो है प्रोडक्शन किया तो Industry, आपने डिस्ट्रीब्यूशन किया तो कॉमर्स। उस डिस्ट्रीब्यूशन में भी अगर सीधे सीधे सेलर और बायर की बात करें तो Trade, ऑक्सिलरी एक्टिविटीज़ की बात करें तो वो पूरा कॉमर्स के अंदर आ जाता है। तो यानी एक दूसरे से कंप्लीटली अलग नहीं है। जब सामान बनता है और बनने से लेकर बिकने तक का जो प्रोसेस है वो इन दोनों को मिला के मैंने सेग्रीगेट किया है प्रोडक्ट बनने तक और प्रोडक्ट कंज्यूमर तक पहुंचने तक, इन सबको मिला के बनती है हमारी इकोनॉमी। I hope आप सबको क्लियर हुआ होगा। कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, फीडबैक हो, कोई इंप्रूवमेंट की बात हो, कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। धन्यवाद।